हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गौतम और आप देख रहे हैं You Like Electronics। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको capacitor के Series और parallel के वैल्यू के बारे में मैं आपको बताऊंगा कि अगर Series में जो capacitor लगा हुआ है उसका वैल्यू क्या होगा, अगर parallel में capacitor लगा है तो उसका वैल्यू क्या होगा। तो यहाँ पे मेरे पास दो amplifier बोर्ड है जिसमें ये ये जो capacitor लगा हुआ है बाईस सौ यू एफ का दो parallel में जो कि समांतर क्रम में है, और यहाँ पे सैंतालीस सौ यू एफ जो कि श्रेणी क्रम में जो कि Series में हमारा यहाँ पे capacitor लगा हुआ है। तो इसका वैल्यू क्या होगा वो मैं आपको कैलकुलेशन करके दिखाऊंगा। तो दोस्तों यहाँ पे इसको समझना बहुत ही आसान है। अगर आप इस वीडियो को देख लेते हो तो किसी भी सर्किट में अगर लगा हुआ है तो आप इसको गेस कर सकते हो कि इसका वैल्यू क्या होगा। तो चलिए दोस्तों, मैं आपको यहाँ पे थोड़ा फार्मूला के हिसाब से आपको समझाने की कोशिश करूँगा। तो पहले हम जान लेते हैं कि Series में किस प्रकार से हमारा कनेक्शन होता है और parallel में किस प्रकार से कनेक्शन होता है। तो दोस्तों यहाँ पे जो आप Series capacitor है इसमें कनेक्शन कुछ इस प्रकार से होता है और यहाँ पे parallel capacitor है जो कि इसका कनेक्शन कुछ इस प्रकार से होता है। ठीक है, तो यहाँ पे इसका जो फार्मूला होता है दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे इसका जो फार्मूला दोस्तों कुछ इस प्रकार से होता है। तो चलिए यहाँ पे इसको हम Series को पहले देखते हैं कि कितना वैल्यू आता है अगर दो capacitor Series में लगा हुआ है तो। ठीक है, तो यहाँ पे सैंतालीस सौ यू एफ का दो capacitor लगा हुआ है। तो इसको अगर हम यहाँ पे फार्मूला के हिसाब से देखें तो यहाँ पे capacitor जो है दोस्तों हमारा सैंतालीस सौ यू एफ का दो capacitor है। तो यहाँ पे दोस्तों चौरानवे सौ टोटल हमारा जो है वैल्यू आता है दोनों capacitor का, लेकिन यहाँ पे ये दोनों कट जाएगा दो से, तो यहाँ पे फिर से हमारा सैंतालीस सौ ही वैल्यू आ जाएगा। ठीक है, तो दोस्तों यहाँ पे अगर दो capacitor लगा हुआ है इसमें सैंतालीस सौ यू एफ का, तो इसका मतलब ये नहीं कि इसका दो गुना इसका पावर हो जाएगा। इसका पावर दोस्तों आपका जो है सैंतालीस सौ यू एफ ही रहेगा क्योंकि ये Series में है। ठीक है, तो इसमें जो Series में है दोस्तों, अगर मान के चलिए यहाँ पे बाईस सौ यू एफ का दो capacitor लगा होगा इस पर, तो इसका जो हमारा जो वैल्यू होगा दोस्तों यहाँ पे चौवालीस सौ टोटल आ जाएगा दोस्तों। अगर बाईस सौ यू एफ का capacitor लगा होगा तो, तो इसका वैल्यू दोस्तों हमारा जो है बाईस सौ यू एफ ही हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पे जो दोस्तों अगर बाईस सौ capacitor लगा होगा यहाँ पे, ठीक है, तो यहाँ पे इसका उतना ही रहेगा। तो इस प्रकार से दोस्तों Series में इसका वैल्यू आएगा। और इसका जो parallel में दोस्तों वैल्यू है बहुत ही सिंपल है। तो यहाँ पे देख लीजिए बाईस सौ यू एफ का यहाँ पे दो capacitor लगा हुआ है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें सी टी बराबर यहाँ पे दो बाईस सौ यू एफ का जो है हमारा capacitor लगा हुआ है, तो इसका वैल्यू दोस्तों हमारा दोनों मिलके चौवालीस सौ यू एफ आ जाएगा, ठीक है। अगर दो capacitor लगा हुआ है यहाँ पे हज़ार यू एफ का, तो सी टी बराबर यहाँ पे, तो यहाँ पे दो हज़ार इसका वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे जो है Series में और parallel में इसका वैल्यू होता है जो capacitor बोर्ड में लगे होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे Series में दोस्तों जैसे कि आपने देखा कि दो capacitor को जोड़ने के बाद यहाँ पे चौरानवे सौ हमारा यूएफ होता है, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं दोस्तों, यहाँ पे दो capacitor है तो वो हमारा डिवाइड हो जाता है फार्मूला के हिसाब से, तो यहाँ पे सैंतालीस सौ यूएफ ही रह जाएगा। इसीलिए दोस्तों यहाँ पे जो ये दो capacitor लगा हुआ है तो इसका वैल्यू हमारा सिर्फ सैंतालीस सौ यूएफ ही रहेगा, ना कि ये हमारा चौरानवे सौ यूएफ होगा, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों अगर ये parallel में है जो कि समांतर क्रम में होता है, तो जितना भी यहाँ पर हमारा वैल्यू होगा दोनों को आपस में अगर जोड़ देंगे जितना उतना ही इसका वैल्यू होगा। जैसे इस बोर्ड पे हमारा बाईस सौ यू एफ प्लस बाईस सौ यू एफ का दो capacitor लगा हुआ है, तो यहाँ पे हमारा चौवालीस सौ यू एफ इसका जो है वैल्यू आएगा, ठीक है। अगर किसी भी सर्किट पे दो capacitor लगा हुआ है हज़ार यू एफ का और हज़ार यू एफ का, तो इसका वैल्यू हमारा दो हज़ार यू एफ हो जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं ऐसा करता हूँ आपको ये समझ में आ गया होगा कि Series में capacitor का वैल्यू क्या होता है और parallel में capacitor का वैल्यू क्या होता है। तो दोस्तों मेरा वीडियो कैसा लगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।